ओम शांति। आज का टॉपिक है, आत्मा क्या है? आज दुनिया में ऐसी भाग दौड़ भरी ज़िंदगी है जो सभी भाग रहे हैं। कुछ क्षणों के लिए भक्ति तो करते, लेकिन उसे स्वयं में परिवर्तन नहीं आता। खुद को ही भूले हुए हैं, जबकि हमारा शरीर तो पाँच तत्वों से बना हुआ है। शरीर का तो ध्यान रखते हैं, लेकिन आत्मा जिसके आधार से शरीर चलता है, उसे भूले हुए हैं। जब कोई शरीर छोड़ता है तो बस उसी समय आत्मा याद आती है। यदि हम शरीर में रहते हुए आत्मा के बारे में जान लें तो हमारी दृष्टि बदल जाएगी। दृष्टि बदली तो दृष्टिकोण बदल जाएगा और जीवन परिवर्तन हो जाएगा। तो आइए जानते हैं कि आत्मा कहाँ रहती है। तो आत्मा रहती है भ्रिकुटी के बीच में, जहाँ हम तिलक लगाते हैं, जिसे हम स्थूल आँखों से देख नहीं सकते, बल्कि ज्ञान के तीसरे नेत्र से अनुभव कर सकते हैं। तिलक की निशानी है कि आत्मा वहीं स्थित है। यह आकार में अति सूक्ष्म बिंदी के समान है। आकाश में जैसे तारे झिलमिलाते हैं, भ्रिकुटी के मध्य ऐसे ही आत्मा को झिलमिलाते हुए महसूस करना है। जब हम सभी ओर से बुद्धि शांत कर महसूस करते हैं तो उस दौरान हमें शरीर का भान नहीं रहता, केवल मन बुद्धि आत्मा को ही का ही भान रहता है। यदि हम एक मिनट भी महसूस कर लें तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि एक मिनट भी बहुत होता है। इस इसलिए आइए अब जानते हैं आत्मा में कितने गुण समाये हुए हैं। तो आत्मा में सात गुण हैं: प्रेम, सुख, शांति, शक्ति, ज्ञान, आनंद और पवित्रता। आज मनुष्यों में इन सभी गुणों की कमी है, क्योंकि आत्मा कमज़ोर हो गई है। शरीर को बाह्य वस्तुओं से सुख पाकर अपने आप को सुखी समझते हैं। ज्ञान से समझ आएगी तभी सुख शांति का आनंद का अनुभव कर सकेंगे। आत्मा के ज्ञान को समझना जरूरी है। हम आत्मा हैं, न कि शरीर।
भले ही शरीर से तो कर्म करना ही है, लेकिन यह समझना है कि आँखों द्वारा आत्मा देख रही है, कानों द्वारा आत्मा सुन रही है, हाथों द्वारा आत्मा कार्य कर रही है। यदि आत्मा शरीर छोड़ दे तो आँख तो रहेगी, लेकिन नहीं देख पाएंगे, कान होते हुए भी सुन नहीं पाएंगे। इसलिए शरीर की संभाल तो करे ही, लेकिन आत्मा को भी भोजन दें। और आत्मा का भोजन है सत्य ज्ञान। सत्य ज्ञान से आत्मा में बल भरेगा और आत्मा के सारे गुण एक्टिवेट होंगे। ओम शांति।